Hello students and welcome you all in Chetan Bharat Learning. And today's session जो आपको टेस्ट थ्री दिया था उसमें QUANT के पाँच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे और टॉपिक कौन सा था वो, that is ratios. तो रेशियोज के ऊपर जो बेस्ड, अ, पाँच क्वेश्चंस है वो हम डिस्कस करेंगे। I hope यार सभी ने ये सॉल्व कर लिए होंगे। आज आप अपने आंसर्स चेक कर सकते हो, ठीक है, कि कितने क्वेश्चंस आपके सही थे कितने गलत। और जिन्होंने नहीं किए हैं वो मेरे साथ साथ आपने वीडियो पॉज करके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और आंसर बताना है, ठीक है जी। Let's start the session. Okay ji, first question. और फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Divide rupees 671 among A, B and C such that if their shares be increased by rupees 3, 7 and 9 respectively. That means A का शेयर अगर 3 रुपीज से इंक्रीज कर दे, B का शेयर अगर 7 से इंक्रीज कर दे और C का शेयर अगर 9 रुपीज से इंक्रीज कर दे, then that new amount will be in the ratio one is to two is to three. जो न्यू अमाउंट होगी वो किस रेशो में होगी? One is to two is to three. तो चलो जी सॉल्व करते हैं, और जिन्होंने नहीं किया प्लीज यार स्टार्ट कर दो आप सॉल्व करना। टोटल इनिशियली हमारे पास कितने थे? 671 थे। तो 671 को हमने डिस्ट्रीब्यूट करना है। चलो ए बी सी में, लेकिन एक कंडीशन बता दी है, अगर ए के अमाउंट 3 रुपीज से बढ़ती है, बी की 7 से बढ़ती है और सी की 9 से बढ़ती है, तो new amount will be distributed in the ratio one is to two is to three. यार एक बात बताओ मुझे, अगर 671 में आप 3 रुपीज, 7 रुपीज और 9 रुपीज ऐड करोगे तो भाई न्यू अमाउंट कितनी होगी बताओ? New amount would be how much? 671 में ऐड कर दो यार, rupees 3 plus 7 plus 9, that means 9 plus 7 plus 3 कितना ऐड हो गया? 19। तो 671 प्लस 19 it would be 690। ठीक है जी। अब यार ये 690 जो है किस रेशो में बंट रहे हैं? ये one is to two is to three. ठीक है जी, तो one is to two is to three में जल्दी से बांट के बताओ यार मुझे क्या होगा, जल्दी से क्या आ रहा है? 690 ए का share one is to two is to three है तो वन बाय सिक्स ए को मिलेगा, बी का टू बाय सिक्स है यानी कि वन बाय थ्री, और सी का 690 इंटू थ्री बाय सिक्स यानी कि हाफ। अब बेटा इसको यार सिंप्लीफाई करके वैल्यू बता दो मुझे। 690 का वन बाय सिक्स कितना होता है जल्दी से, कैन आई से 115, और बी का डबल है, 115 का डबल कर दोगे तो क्या हो जाएगा 230, और सी का ए से ट्रिपल है तो कितना हो जाएगा ये 115 इंटू थ्री 345, ठीक है जी। ये हमारे पास हमने 690 को डिस्ट्रीब्यूट किया है, ये बात याद रखना। और एक्चुअली हमने कितने बांटे थे, 671। तो याद करो ए को कितना ऐड किया था, ए का हमने 3 रुपीज एक्स्ट्रा ऐड किए थे, तो हमें वो 3 अब सब्ट्रैक्ट करने पड़ेंगे, यानी कि 112 एक्चुअल शेयर है ए का। बी का कितना ऐड किया था, 7, तो उसके 7 माइनस करने पड़ेंगे, that means 223 is share of B from 671। और सी का कितना था भाई, 9 रुपीज थे, तो 9 रुपीज माइनस कर दो, कितना होना चाहिए, 336। तो ये एक्चुअल शेयर आ गए ए बी एंड सी के, और वो कितने हैं, 112, 223 एंड 336। अब यार आप औपचारिकता जो हमारी रह गई है कि आंसर कौन सी ऑप्शन होनी चाहिए, तो according to this answer is option B. Clear है भाई सभी को? I hope यार सभी को क्लियर होगा, पूरे अच्छे से एक्सप्लेनेशन बता दी है। अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं भाई, रिवाइंड करो और आगे आप देख सकते हो। ठीक है जी, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A and B are two alloys of gold and copper. ठीक है जी, ए और बी जो है दोनों अलॉयज है गोल्ड एंड कॉपर के, और मिक्स जो किया है किस रेशो में, ए को मिक्स किया है सेवन इस टू टू में और बी को मिक्स किया है सेवन इस टू इलेवन में। ठीक है जी, लिख लेते हैं ये। ए में जो गोल्ड एंड कॉपर है seven is to two ratio में है, बी में जो गोल्ड और कॉपर है वो किस रेशो में है, that is seven is to eleven. ठीक है, कोई बात नहीं। अब क्या कह रहे हैं, if equal quantities of the alloys are melted, ये ध्यान देना इक्वल क्वांटिटीज बेटा, to form a third alloy C, दोनों की इक्वल क्वांटिटी को मेल्ट किया और ऐड कर दिया, थर्ड अलॉय बनाया that is सी। पूछा गया है उस थर्ड अलॉय में गोल्ड एंड कॉपर की रेशो क्या होगी। ठीक है जी, अब यार कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, सोचो। ठीक है, ट्राई करेंगे कम से कम कैलकुलेशन हो, इजी हो। और वो कैसे करेंगे, ये मैंने ये इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है इक्वल क्वांटिटी, इसको उठाया है, इसको उठा के मैं सॉल्व करूंगा। देखो कैसे, ए में गोल्ड 7 पार्ट्स था और कॉपर 2 पार्ट्स थे, यानी कि ये कितना हुआ 9 टोटल। बी में गोल्ड के 7 और कॉपर के 11, ये कितना हुआ 18। ठीक है, और हमें ये बोला हुआ है इक्वल इक्वल, भाई ये 9 है ये 18, इक्वल तो हुआ नहीं, इक्वल करना है तो क्या करोगे, डेफिनेटली यार क्योंकि बी 18 है, ए को भी 18 बना लो। कैसे बनाओगे, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं जी, तो ये न्यू रेशो हमारी क्या बनेगी, ध्यान दो, गोल्ड कितना हो जाएगा? सेवन टू जा फोर्टीन, कॉपर कितना? फोर। इसमें गोल्ड और कॉपर चेंज नहीं हुए हैं, ये सेवन और इलेवन। अब आपका ए बी कितना बन गया? एटीन, बी भी कितना है? एटीन। और इनको अब मिक्स कर देंगे थर्ड अलॉय बनाने के लिए। एटीन एटीन पार्ट्स दोनों के अगर मिक्स कर देंगे तो अब यार देखो गोल्ड कितना हो जाएगा, कॉपर कितना हो जाएगा। गोल्ड कितना हो जाएगा बेटा, ये देखो फोर्टीन इधर है, सेवन इधर है, तो फोर्टीन प्लस सेवन ट्वेंटी वन हो जाएगा। कॉपर कितना हो जाएगा? फोर इधर है, इलेवन इधर है, तो four plus eleven it is fifteen. तो रेशो क्या आ गई बेटा? Twenty one is to fifteen, it is not a ratio. Ratio क्या होती है? सिंप्लीफाइड फॉर्म, लोएस्ट फॉर्म। तो ठीक है भाई, इसको कर दिया थ्री से डिवाइड, थ्री सेवन जा, इसको थ्री से डिवाइड किया फाइव जा, तो आंसर आपका क्या आ गया? क्या आ गया भाई? सेवन इज टू फाइव। तो हम ये बोल सकते हैं ऑप्शन सी इसका आंसर है। I hope सभी को क्लियर होगा भाई। हाँ जी, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो एक बार दोबारा से बता देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यार, ध्यान से समझ आना चाहिए। हमें ए में गोल्ड और copper seven is to two ratio में था और बी में गोल्ड और copper seven is to eleven ratio में था। किया क्या? इक्वल क्वांटिटी को मिक्स किया, पर मैंने क्या देखा यार ये इक्वल तो है नहीं। पहले में गोल्ड सेवन है, कॉपर टू है, यानी कि सेवन प्लस टू टोटल नाइन हुआ। दूसरे में गोल्ड सेवन है, कॉपर इलेवन है, टोटल एटीन हुआ। तो भाई इसको इक्वल बनाने के लिए, क्योंकि बी एटीन है, ए को भी एटीन बना देंगे, कैसे? टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसलिए मैंने टू से रेशो को भी मल्टीप्लाई कर दिया। रेशो को मल्टीप्लाई किया, गोल्ड अब फोर्टीन हो गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, कॉपर अब फोर हो गया, टू टू ज़ा फोर। और बी में यार सेम ही रहेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी एटीन है ही है, तो सेवन और इलेवन मिक्स किया, गोल्ड कितना हो गया? Fourteen plus seven twenty one, copper कितना हो गया? Four plus eleven fifteen, ratio क्या आ गई? सेवन इज टू फाइव। तो आंसर क्या हो गया आपका? Option number C. I hope सभी को क्लियर होगा बेटा। हाँ जी, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो जी, बढ़ रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या है जल्दी से। अब ये इतना बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है और देखना हम इसको कितनी जल्दी से सॉल्व करते हैं, ट्राई करो। और क्वेश्चन क्या है, चलो मैं भी पढ़ता हूं भाई। A student took five papers in an exam where full marks were same of each paper. सारे पेपर्स के जो मार्क्स है टोटल वो इक्वल है। Her marks in these papers were in proportion of six is to seven is to eight is to nine is to ten. ठीक है जी, मार्क्स की रेशियो जो आई है वो ये है six seven eight nine ten. In all these papers together, together इकट्ठे, the candidate obtain sixty percent of the total marks.
टोटल मिला के 60% है पांचों के। तो ये बेसिकली आपको क्या दी हुई है, एक तरह से एवरेज दी हुई है। पांचों के 60% जो स्कोर है that is average score of all the five papers. Clear? अब क्वेश्चन पूछा हुआ है then number of papers in which she got more than 50% marks. चलो जी सॉल्व करेंगे इसको यार, जल्दी से देख लेते हैं। पहले पेपर्स की जो रेशो दी है, paper 1, paper 2, paper 3, 4 and 5। ये रेशो क्या दी है भाई, 6, 7, 8, 9, 10। और मैं यार कॉमन फैक्टर ना 1 ही ले रहा हूं, कॉमन फैक्टर 1 ले रहा हूं तो रेशो खत्म हो जाएगी ये। और मैं कहूंगा पेपर 1 में 6 मार्क्स आए हैं, पेपर 2 में 7 मार्क्स आए हैं, पेपर 3 में 8 आए हैं, पेपर 4 में 9 आए हैं और पेपर 5 में 10 मार्क्स आए हैं। क्लियर? चलो अब यार एक बात बताओ, अब इनकी एवरेज क्या होगी? अब यार यहां पर अगर आप मार्क्स देखोगे 6, 7, 8, 9, 10, ये किसमें है? एपी में है। कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं ये, इनका डिफरेंस क्या है? सेम है। 6 7 का जो डिफरेंस है 7 8 का है, 8 9 का सेम डिफरेंस है और 9 8 10 का भी सेम डिफरेंस है। और जब भी अगर आपको कोई सीरीज एपी में दी होती है और नंबर ऑफ टर्म्स ऑड होती हैं तो एवरेज क्या होती है मुझे बताओ? एवरेज क्या होती है? Middle term. यहां पर कितने सब्जेक्ट्स है? 5। एवरेज क्या होनी चाहिए? सिंपल सी बात, जल्दी से भाई, एवरेज होनी चाहिए मिडल टर्म। मिडल टर्म में स्कोर कितने आ रहे हैं? 8। That means in पांचों सब्जेक्ट्स के जो एवरेज मार्क्स है वो 8 होने चाहिए, ठीक है। और ये इन्होंने भी दिया हुआ है, candidate obtained 60% of the total marks, कि उसका एवरेज स्कोर जो है वो 60% है। और मार्क्स वाइज एवरेज स्कोर कितना है? 8। तो मैं यहां से ये बोल सकता हूं ना कि 60% जो मार्क्स है वो किसके इक्वल है? 8 मार्क्स के। 60% जो मार्क्स है वो किसके इक्वल है? 8 के। क्यों? दोनों ही एवरेज स्कोर बता रहा है आपको, परसेंट वाइज बता रहे हैं और एक्चुअल वैल्यू वाइज बता रहे हैं, ठीक है। और हमें निकालना है कि कितने पेपर्स में 50% से ऊपर मार्क्स आए हैं। अब यार सिंपल यूनिटरी मेथड यूज करेंगे। कैसे? कि भाई 60% अगर 8 के इक्वल है, ठीक है, तो 1% किसके इक्वल होगा मुझे बताओ जल्दी से। कहना ही से 8/60। हाँ जी सर, कह सकता हूं 8/60 1%। और निकालना हमें क्या है? 50%, तो 50% निकाल देते हैं जी। दिक्कत क्या है? 50% किसके इक्वल होगा?
Eight by sixty into fifty, तो इसको सॉल्व कर लो, forty by six, twenty by three, which is six point six six. तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है वो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स के इक्वल है। बस यार अब तो क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन क्या पूछा था कि कितने पेपर्स में फिफ्टी परसेंट से ऊपर मार्क्स आए हैं, तो कितने में आए हैं देखो, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स से ऊपर कितने पेपर्स में आए हैं भाई, पहले पेपर को छोड़ के बाकी चारों पेपर में फिफ्टी परसेंट से ऊपर मार्क्स आए हैं, क्योंकि पेपर टू में सेवन, एट, थ्री में, फोर में नाइन और फाइव में टेन आए हैं। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए, that she got more than fifty percent marks in how many papers, four papers. ठीक है जी, तो आंसर इस क्वेश्चन क्या, क्या हो जाएगा, फोर। आई होप सभी को क्लियर होगा भाई। ठीक है, सिक्सटी परसेंट जो थी वो एवरेज थी, तो एवरेज मैंने मार्क्स वाइज देख ली एट है और उसके थ्रू सॉल्व कर लिया। ठीक है जी, तो बढ़ते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ये लो जी आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। Last year the ratio between the salaries of A and B was three is to four. पिछले साल जो A is to B salary थी, लास्ट ईयर है तो मैं ए एल कह देता हूं और बी एल, इनकी रेशो बेटा दी हुई है थ्री इज टू फोर। ठीक है, लिख दिया जी। But the ratio of their individual salary between the last year and this year, individual salary यानी कि ए की salary between the last year and this year, मैं दिस ईयर सैलरी मान लेता हूं, ए की ए है, last year salary A L लिख दिया। ठीक है, ये हमें दी है फोर इज टू फाइव और बी की भी दी है बेटा, बी की लास्ट ईयर सैलरी और करंट ईयर सैलरी, इसकी रेशो क्या दी है टू इज टू थ्री, तो ये भी लिख दी मैंने two is to three. B L मतलब बी की last year salary, B B की प्रेजेंट ईयर सैलरी। ठीक है, ये चीजें दी है तीन, मैंने ये नोट कर दी। अब आगे क्या दिया है देखते हैं। If sum of their present salary is four one six zero, sum of their present salary is four one six zero, that means A plus B हमें दिया हुआ है फोर वन सिक्स जीरो, तो ये भी लिख देते हैं, ये फोर वन सिक्स जीरो है बेटा। ठीक है, then how much is the salary of A now. अब हमें बतानी है ए की सैलरी कितनी होगी। अब ट्राई करो यार, देखने में देखो ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल लग रहा है कि भाई कौन कौन सी रेशियोज है, पता नहीं क्या करेंगे कैसे करेंगे, पर थोड़ा सा ट्रिक यहाँ पर लगाओ, आपका क्वेश्चन बड़ा इजीली सॉल्व हो जाएगा। थोड़ी सी बात देखनी है हमें, ये जो तीन रेशियोज दी है ना, इनको ध्यान से देखो एक बार, ध्यान से अच्छे से देखना है भाई।
हमें चाहिए रेशो ए और बी की, ध्यान देना। अब वो कैसे करूंगा मैं, मैं क्या करूंगा यार, ये जो अगर मैं देखो तीनों रेशोज को मल्टीप्लाई करूंगा तो होगा क्या, बी एल से बी एल कैंसिल हो जाएगा। अगर मैं तीनों को मल्टीप्लाई करूं, देखो ये मैं सपोज मल्टीप्लाई करता हूं यहां पर, तो आप देखो बी एल से बी एल कैंसिल हो जाएगा, लेकिन ए एल दोनों में न्यूमरेटर पे है। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक को सेकंड वाली रेशो को उल्टा कर देता हूं। ये देखना आप, मैं सेकंड वाली रेशो को उल्टा कर रहा हूं। कैसे, देखो पहली रेशो सेम लूंगा, A L by B L three by four. Second ratio उल्टी कर दी मैंने, रिवर्स कर दिया, ए ओवर ए एल लिख दिया, ये आ गया फाइव बाय फोर। और थर्ड रेशो भी सेम रहने दी क्योंकि मेरा बी एल वहां से कैंसिल हो रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी मुझे। ये है टू बाय थ्री। ठीक है, ये तीनों रेशो मैंने तीनों में सेकंड रेशो को रीअरेंज कर दिया, बाकी सेम लिख दिया। अब बेटा इनको मल्टीप्लाई कर लो जरा, first ratio into second ratio into third ratio, first ratio into second ratio into third ratio, ये मल्टीप्लाई करना है जरा, जल्दी से करो भाई। चलो मैं यहां पर आगे स्पेस बना लूं थोड़ी और मल्टीप्लाई करता हूं। लेफ्ट हैंड साइड को पहले मल्टीप्लाई कर रहा हूं, A L by B L into A over A L into B L over B. ये left hand side, right hand side three by four into five by four into two by three. अब देखो जो कैंसिल होता है कैंसिल करो, बी एल से बी एल कैंसिल ये कर दिया, फिर ए एल से ए एल कैंसिल ये कर दिया, थ्री से थ्री कैंसिल ये कर दिया, टू से यहां पर टू से सिंप्लीफाई हो गया। तो यार देखो क्या बचा आपके पास, आपका क्वेश्चन का आंसर बन गया है, मैं बता रहा हूं क्वेश्चन का आंसर बन गया है। देखो बचा क्या, ए ओवर बी, और इधर क्या बचा फाइव अपॉन एट। तो ए और बी की रेशो आपके पास आ गई। अब अगर ए और बी की रेशो आ गई है, क्योंकि आपको टोटल भी पता है फोर वन सिक्स जीरो है, अब क्वेश्चन इजीली आप सॉल्व कर सकते हो भाई। ए की वैल्यू बतानी है, जल्दी से बता दो ए की वैल्यू क्या होगी। ए का शेयर है five divide by sum of ratio five plus eight thirteen, और टोटल क्या है फोर वन सिक्स जीरो। बस यहां सिंप्लीफिकेशन करो, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, टू बचा, थर्टीन टू जा तो ये थ्री ट्वेंटी आया। थ्री ट्वेंटी इंटू फाइव कितना होता है, दैट इज सिक्सटीन हंड्रेड। बस भाई लिख दिया, ये ए की वैल्यू हमारे पास आ गई सिक्सटीन हंड्रेड। तो current salary of A sixteen hundred. बाकी औपचारिकता हम देख लेते हैं। सिक्सटीन हंड्रेड कौन सी ऑप्शन है, ये देख लो जी, सेकंड ऑप्शन है, आंसर is second option.
क्लियर सभी को? तीन रेशोज दी थी मैंने, एक रेशो को सिर्फ उल्टा किया। क्यों किया? क्योंकि मैं मल्टीप्लाई जब कर रहा था तीनों रेशोज को तो सेकंड रेशो को रिवर्स करने पर सारी वैल्यूज कैंसिल हो रही थी, हमारे पास ए और बी की प्रेजेंट सैलरी की रेशो बन रही थी, इसलिए मल्टीप्लाई किया, क्योंकि हमें प्रेजेंट सैलरी का सम पता है और मल्टीप्लाई करके रेशो आ जाएगी और उसके बाद क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है जी, I hope यार सभी को क्लियर होगा। हाँ जी डन, पक्का? अगर नहीं समझ आया तो भाई वीडियो रिवाइंड करना और चेक कर लेना, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? An employer reduces the number of his employees in the ratio of nine is to eight and increases their wages in the ratio fourteen is to fifteen. पहले इस चीज़ को समझते हैं भाई, ये इसका मतलब क्या है कि उसने रिड्यूस किए हैं एम्प्लॉइज किस रेशो में, नाइन इज टू एट। इसका मीनिंग क्या हुआ कि अगर मान लो ओल्ड वन नाइन थे तो न्यू कितने हुए एट, ये रिड्यूस कर दिए हैं। कॉमन फैक्टर एक्स ले लेते हैं, रेशो खत्म कर दी कि भाई नंबर ऑफ एम्प्लॉइज पहले नाइन एक्स थे, फिर कितने हो गए एट एक्स। ठीक है जी, उसके बाद and increases the wages in the ratio fourteen is to fifteen, तो वेजेस जो हैं वो इंक्रीज हो गए हैं किस रेशो में, फोर्टीन इज टू फिफ्टीन। अगर पहले फोर्टीन थे अब कितने हो गए हैं फिफ्टीन। वाई कॉमन फैक्टर ले लेते हैं, डन। चलो अब बेटा उसके बाद क्या कहा है उसने, द डिफरेंस इन अमाउंट हमें बतानी है, डिफरेंस इन अमाउंट क्या होगी if total salary bill originally was one eight nine zero. जो आपका ओल्ड सैलरी बिल था, टोटल सैलरी थी वो एटीन थाउजेंड नाइनटी थी और हमें निकालना है difference between the two salary bills, old और न्यू के बीच में डिफरेंस बताना है। चलो जी सॉल्व करते हैं इसको। टोटल बिल देख लेते हैं, टोटल सैलरी बिल नंबर को वेजेस से पर एम्प्लॉय से मल्टीप्लाई कर दोगे कितना आएगा one twenty six X Y, और इधर मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा वन ट्वेंटी एक्स वाई। यानी कि ओल्ड सैलरी थी वन ट्वेंटी सिक्स एक्स वाई और न्यू है वन ट्वेंटी एक्स वाई। तो भाई डिफरेंस क्या होगा बता दो मुझे जल्दी से।
Difference would be 126xy minus 120xy, it would be 6xy. कुछ नहीं है, 126 में से माइनस कर दिया 120 xy, तो भाई माइनस कर दो, 6xy आ गया। अच्छा, हमें तो भाई 6xy की वैल्यू चाहिए। एक बात बताओ, हमें किसकी वैल्यू पता है? ओल्ड सैलरी की वैल्यू पता है। ओल्ड सैलरी कितनी थी? 126xy। तो अगर 126xy 1890 है और हमें निकालनी है 6xy की वैल्यू, तो कैसे निकालोगे भाई? सिंपल, अगर 126xy 1890 है, यूनिटरी मेथड लगा रहा हूं, xy की वैल्यू क्या होगी? 1890 बाई 126। तो 6xy के लिए क्या करोगे? 6 से मल्टीप्लाई कर दोगे इससे, तो अगर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? ये यहां 21 से कैंसिल हो जाएगा और इधर 9 से कैंसिल, 90। तो आंसर क्या आ जाएगा? 6xy is equal to, यानी कि difference is equal to 90 rupees. So answer of this question is rupees 90। I hope सभी को क्लियर होगा भाई। एक बार जल्दी से रिपीट कर देते हैं और फिर आंसर बता देते हैं, क्योंकि भाई सबसे पहले दिया था उसने अपने एम्प्लॉयज़ को रिड्यूस किया है किस रेशो में, नाइन इज टू एट में, कि अगर ओल्ड नाइन एक्स एम्प्लॉयज़ थे, न्यू कितने हो गए एट एक्स, और वेजेस इंक्रीज किए हैं उसने फोर्टीन इज टू फिफ्टीन में, कि पुराने वेजेस अगर फोर्टीन वाई थे, न्यू वेजेस हो गए फिफ्टीन वाई। टोटल सैलरी बिल कैसे निकालोगे? नंबर को मल्टीप्लाई कर दोगे वेजेस पर एम्प्लॉय, तो fourteen into nine one twenty six X Y ये पहले सैलरी थी, eight into fifteen one twenty X Y ये न्यू सैलरी थी। तो डिफरेंस कितना हुआ? One twenty six X Y minus one twenty X Y, six X Y, ठीक है। अब और हमें दिया क्या था? ओल्ड सैलरी। ओल्ड सैलरी कितनी थी? One twenty six X Y, eighteen ninety के इक्वल। निकालना क्या था? सिक्स एक्स वाई। तो एक्स वाई हुआ one eight nine zero by one twenty six, तो सिक्स एक्स वाई क्या हुआ? सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया और क्वेश्चन सॉल्व, ये आ गया नाइन्टी रुपीज के इक्वल। तो भाई अब आंसर क्या होना चाहिए, आप यहां पर मार्क कर सकते हो, that is option A. I hope सभी को क्लियर होगा भाई। और आपका आंसर क्या आ रहा है? यही आ रहा है कि नहीं? यही आना चाहिए तभी सही होगा, ठीक है जी। सो यार this was the last question of the session, और इसके बाद अगेन एक और औपचारिकता निभा लेते हैं, formality. Thank you very much, ठीक है। और आप लोग यार इसी तरह से टेस्ट सॉल्व करते रहो, अच्छे से प्रिपरेशन करते रहो। हम हर वीक आपको नए नए क्वेश्चंस देते रहेंगे और आप अपनी प्रैक्टिस जारी रखो, ठीक है। All the best for your future exams, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ओके जी, थैंक यू वेरी मच।